इस प्रकार का ट्वीट वो किस पर कर रहे हैं, अशोक चौधरी जी को इसका खुलासा करनी चाहिए। कभी जातिवाद के मुद्दे पर तो कभी फिर छोड़ देना चाहिए। ये सब बयान अच्छा बयान नहीं है।
क्या लग रहा है इससे एनडीए घटक दल जो है वो कमज़ोर होगा, एनडीए गठबंधन में दरार आ जाएगी?
नहीं, दरार आने की सवाल नहीं है, लेकिन ऐसा ऐसा कोई माननीय मंत्री बयान दे तो ये बयान बहुत ही निरंकुश बयान इसको हम बोल सकते हैं।
उपेंद्र कुशवाहा को लेकर के तो विपक्ष के लोग कह रहे हैं यात्रा पे निकल रहे हैं, फिर से जो है एनडीए छोड़ देंगे वो, ऐसे तो यात्रा पे जब जब निकले हैं वो छोड़ देते हैं।
विपक्ष को कहने का कोई हमारे नेता पर हैसियत नहीं है, ना कोई उन्हें कोई क्षमता है।
डिप्टी सीएम नज़र नहीं आ रहे, समीक्षा बैठक हो रही है, नेशनल हाईवे हो, एक्सप्रेसवे हो, पथ निर्माण विभाग के मंत्री होना चाहिए, वहाँ संजय झा नज़र आते हैं, जहाँ पे दोनों डिप्टी सीएम होना चाहिए वहाँ नज़र नहीं आते हैं। बिहार के सीएम नीतीश कुमार उनके बेहद करीबी मंत्री अशोक चौधरी के बीच हुई अनबन तो अशोक चौधरी ने ट्वीट के माध्यम से बड़ी बात कह दी, उसके बाद बवाल मच गया। एक तरफ जदयू के मुख्य प्रवक्ता वो हमलावर हो गए थे और कह रहे थे कि CM Nitish Kumar climate leader हैं, उनके तरफ इशारा करके ये सब बातें जो है नहीं लिखनी चाहिए। उन्होंने लिखा था कि बढ़ती उम्र में उन्हें छोड़ दीजिए। अब इस पे बातचीत करने के लिए हमारे साथ आरएलएम के मुख्य प्रवक्ता हैं रामपुकार सिन्हा जी। अशोक चौधरी के उस बयान को कैसे देख रहे हैं, जिस तरीका से उन्होंने ट्वीट किया उसको लेकर के सबसे पहले?
हाँ, मैंने भी अशोक चौधरी जी के बयान को पढ़ा है, देखा है। अब वो किस मानसिकता से बयान कर रहे हैं, उनकी क्या नीयत है, ये हम तमाम एनडीए गठबंधन के सहयोगी दल है, हमारी पार्टी राष्ट्रीय लोक मोर्चा, वो किस रूप में लिख रहे हैं मुझे भी समझ में नहीं आ रहा है कि अशोक चौधरी जी चाहते क्या हैं। वो इस प्रकार का टीका टिप्पणी करके एनडीए गठबंधन की वो मजबूती चाहते हैं, एनडीए गठबंधन को कमज़ोर करना चाहते हैं। बिहार सरकार में हमारे वो माननीय मंत्री हैं एनडीए गठबंधन की सरकार में, और इस प्रकार की ट्वीट उनका ये तो शोभा देने वाली नहीं लग रही है। इस प्रकार का ट्वीट वो किस पर कर रहे हैं, अशोक चौधरी जी को इसका खुलासा करनी चाहिए। वो एनडीए गठबंधन में बिहार के विकास पुरुष मुख्यमंत्री आदरणीय नीतीश कुमार जी की कैबिनेट में वो केंद्रीय मंत्री, माननीय बिहार सरकार के मंत्री हैं, और इस तरह का ट्वीट करके लोगों में दिग्भ्रमित जो पैदा कर रहे हैं, ये अच्छी बात नहीं है।
वो तो कह रहे हैं अपने बाल बच्चे के लिए लिखे थे, लेकिन वो तो दिख रहा है कि सीएम नीतीश कुमार की तरफ इशारा था। उनके तो प्रवक्ता भी बोल दिए कि इस तरह के अशोक चौधरी की बात नहीं करना चाहिए। इससे पहले भी उन्होंने भूमिहार को लेकर के बयान दिया था। तो क्या लग रहा है अशोक चौधरी जो है वो अब श्याम रजक से डरे सहमे से लग रहे हैं, क्योंकि श्याम रजक के आने से उनका कद छोटा हो जाएगा।
देखिए, ये तो जनता दल यू का आंतरिक मामला है और जनता दल यू एनडीए गठबंधन की एक सहयोगी पार्टी है बिहार में, जो हम सभी एनडीए गठबंधन के घटक दल हैं, भारतीय जनता पार्टी, जनता दल यू, हमारी पार्टी राष्ट्रीय लोक मोर्चा, हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा, लोक जनशक्ति पार्टी, रामविलास, ये जो घटक दल है इसमें श्री माननीय मंत्री अशोक चौधरी जी का ये ट्वीट वाकई में बहुत संदेह के घेरे में लग रहा है कि आखिर वो चाहते क्या हैं।
किन्हें कह रहे हैं कि छोड़ दीजिए बढ़ती उम्र में?
यही तो मैं आपके चैनल Live Bihar के माध्यम से मैं पूछना चाहता हूं माननीय मंत्री अशोक चौधरी जी से कि आप बिहार में एनडीए गठबंधन की सरकार में माननीय बिहार सरकार के मंत्री हैं और आप इस तरह का जो आप अपने सोशल मीडिया से, सोशल प्लेटफॉर्म से जो आप लिख रहे हैं, आप क्या दर्शाना चाहते हैं? इसलिए
विपक्ष के लोग तो ऐसे ही सवाल खड़ा कर रहे हैं, कह रहे हैं मुख्यमंत्री अचेत अवस्था में हैं, वो सरकार नहीं चला पा रहे हैं, और इस यह ट्वीट करना नहीं लग रहा है एक संदेशप्रद है।
देखिए, <clears throat> Bihar के माननीय मुख्यमंत्री आदरणीय नीतीश कुमार जी बहुत अच्छी ढंग से सरकार चला रहे हैं, उनको अनुभव है और पूरा एनडीए गठबंधन को मजबूती के साथ वो जिस तरह से सरकार चला रहे हैं, बिहार में न्याय के साथ विकास।
तो फिर उन्होंने ये बात क्यों लिखा एक दो बार समझाने समझाने पर अगर नहीं समझे तो उन्हें समझाना छोड़ दीजिए।
तो ये तो अशोक चौधरी जी स्वयं बताएंगे ना। मैं पूछना चाहता हूं अशोक चौधरी जी से कि आप हमेशा ऐसे ऐसे विवादित शब्दों से और विवादित बयानों से क्यों घिर जाते हैं? हमें एनडीए गठबंधन की मजबूती करना है और बिहार सरकार के माननीय मंत्री हैं तो एनडीए गठबंधन की मजबूती पर आप अपना बयान दीजिए, एनडीए गठबंधन को कमजोर करने वाली बयान नहीं दीजिए। मैं माननीय मंत्री अशोक चौधरी जी से अपील करना चाहता हूँ, एनडीए गठबंधन के घटक दल का एक प्रवक्ता होने के नाते।
क्या लग रहा है इससे एनडीए घटक दल जो है वो कमज़ोर होगा, एनडीए गठबंधन में दरार आ जाएगी?
नहीं, दरार आने की सवाल नहीं है, लेकिन ऐसा ऐसा कोई माननीय मंत्री बयान दे तो ये बयान बहुत ही निरंकुश बयान इसको हम बोल सकते हैं।
निरंकुश बयान है।
बिल्कुल बिल्कुल ऐसा बयान और ऐसा ट्वीट नहीं बोलना चाहिए, कभी जातिवाद के मुद्दे पर तो कभी फिर छोड़ देना चाहिए। ये सब बयान अच्छा बयान नहीं है, खासकर 2025 का बिहार विधानसभा चुनाव आने वाले हैं। सभी माननीय मंत्री को संयमित बयान और संयमित ट्वीट करना चाहिए ताकि हमारा एनडीए गठबंधन मजबूत रहे और विपक्षी को कोई सवाल उठाने का जरूरत कभी नहीं पड़े।
विपक्ष तो आप सवाल पूछेगा।
विपक्ष सवाल क्या पूछेगा? विपक्ष स्वयं खंडित विपक्ष है, उन लोगों के पास कोई मुद्दा नहीं है, लेकिन इतना हम कह सकते हैं कि हमारा एनडीए गठबंधन बहुत मजबूत है।
खंडित की आपने बात कही है, लेकिन इन दिनों तो देखा जा रहा है कि दोनों डिप्टी सीएम जो सीएम के साथ हमेशा नजर आते थे वो नज़र नहीं आ रहे हैं, चाहे वो किसी समीक्षा बैठक की बात हो या राजकीय समारोह हो उसमें नज़र नहीं आते हैं।
देखिए, हर पार्टी का भी सदस्यता अभियान चल रहा है, सभी लोग सदस्यता अभियान में लगे हुए हैं। सरकारी का सरकार नहीं नहीं सरकारी कार्यक्रमों में जाते रहते हैं।
हम्म, बिहार के विकास के कार्य से ज़्यादा जरूरी है।
एनडीए गठबंधन की ऐसी कोई बात नहीं है, समय पर सब लोग जाते रहते हैं।
नहीं, इन दिनों तो कुछ दिनों से नजर तो नहीं आ रहे हैं।
नहीं नहीं, ऐसी बात नहीं है। आप मीडिया के लोग जो भले प्रश्न पूछ लीजिए, लेकिन इतना हम कह सकते हैं कि बिहार में एनडीए गठबंधन मजबूत है और नीतीश कुमार जी माननीय विकास पुरुष मुख्यमंत्री के नेतृत्व में बिहार में विकास हो रहा है और अच्छा ढंग से सरकार चल रही है।
कैसे मजबूत है? डिप्टी सीएम नजर नहीं आ रहे हैं, समीक्षा बैठक हो रही है, नेशनल हाईवे हो, एक्सप्रेसवे हो, पथ निर्माण विभाग के मंत्री होना चाहिए, वहाँ संजय झा नजर आते हैं, जहाँ पे दोनों डिप्टी सीएम होना चाहिए वहाँ नजर नहीं आते हैं।
अब कुछ निजी कार्यक्रम होगा, निजी व्यस्तता होगी, इसके लिए अब कोई कार्यक्रम होगा या कहीं व्यस्त होंगे इसलिए नहीं जा पाए होंगे, ये तो वे स्वयं इसके बारे में जवाब देंगे माननीय दोनों डिप्टी सीएम।
सरकारी कार्यक्रम से ज़्यादा।
लेकिन इतना हम कह सकते हैं कि एनडीए गठबंधन हमारा बहुत मजबूत है। 2025 के लिए एनडीए गठबंधन पूरी तैयारी से लगा हुआ है और हमारे नेता भी कल से ही पूरा बिहार यात्रा पर निकल रहे हैं।
यात्रा को लेकर के आपने बात कही तो उपेंद्र कुशवाहा को लेकर के तो विपक्ष के लोग कह रहे हैं यात्रा पे निकल रहे हैं, फिर से जो है एनडीए छोड़ देंगे वो, ऐसे तो यात्रा पे जब जब निकले हैं वो छोड़ देते हैं।
विपक्ष को कहने का कोई हमारे नेता पर हैसियत नहीं है, ना कोई उन्हें कोई क्षमता है। आदरणीय उपेंद्र कुशवाहा जी बिहार की धरती के अड़तीस जिला पर जितना वो यात्रा कर दिए हैं ना, विपक्ष की बोलने वाले की चुप्पी बंद हो जाएगी। सत्ता में रहकर विपक्ष वाले लोग, सत्ता वाले लोग जो विपक्ष में आज बोल रहे हैं ना, वो भी सत्ता में रहे हैं।
कहीं छल कर लिए एनडीए वाले उनके साथ।
पंद्रह साल माता पिता की सरकार रही है, फिर वो बीच बीच में आकर हैं माननीय मुख्यमंत्री जी के साठ सटकर दो दो बार डिप्टी सीएम बन गए हैं। उनकी ये हैसियत नहीं है कि हमारे नेता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष, भारत सरकार के पूर्व मंत्री और माननीय राज्यसभा सांसद आदरणीय उपेंद्र कुशवाहा जी पर कोई टीका टिप्पणी कर दे।
चलिए, उपेंद्र कुशवाहा पर विपक्ष की हैसियत नहीं है कि वो टीका टिप्पणी कर दे, जितना वो यात्रा कर दिए हैं उसको लेकर के जो सवाल खड़ा कर रहे हैं उस पर कोई हैसियत नहीं है विपक्ष का। वहीं पे अशोक चौधरी के बयान के बाद एनडीए में अब खलबली सी मच गई है और उन्होंने कहा है कि इससे एनडीए में वो दरार आएगी। कमलेश कुमार, Live Bihar, पटना।